नमस्कार, आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। आज हम एक फीमेल हाथ का एनालिसिस करेंगे जिनकी उम्र जो है 68 प्लस है, 68 प्लस है। इनके क्वेश्चन ये है, हेल्थ कैसे रहेगी, बच्चों के साथ रिलेशन कैसा रहेगा, इसके अलावा सारे बच्चे जो हैं आपस में मिलकर रहेंगे नहीं रहेंगे, आर्थिक परेशानी तो नहीं आएगी, और मेरे को अपनी सेहत के बारे में भी पूछना है और मान सम्मान के बारे में पूछना है। देखो, अब किसी की उम्र 68 प्लस या 69 हो चुकी है, आम पाम रीडर करेगा क्या? उसे हर साल की एक्टिविटी नहीं बताएगा, नहीं बताएगा। वो कहेगा 69 हो गई है, थोड़ा बहुत ऐसे उधर उधर देखकर अपने आप ही बता देंगे ये सारी चीज़ें ना। यहाँ बच्चों से रिलेटेड पूछा है, किस बच्चे से रिलेटेड पूछा है, क्या सोच है, डिफाइंड करनी है। यानी एनालिसिस का मतलब यह होता है कि जो भगवान ने चिन्ह बनाए हैं ना, उनको आपने पकड़कर हर साल की एक्टिविटी बताओ। अब देखो 68 प्लस उम्र है, मैं 10 साल, 9 और 10 साल से देख रहा हूं, 9 और 10, यानी ये फीमेल जब 9 और 10 साल की थी, इनके घर पर क्या चल रहा है। देखो, मैं एक बारी गलत हो सकता हूँ, दो बारी हो सकता हूँ, हमेशा तो नहीं होऊंगा ना। मैं एक लॉजिक समझा रहा हूँ, पर लेकिन मैं गलत क्यों होऊंगा? मैं तो अटक जाता हूँ, हुआ है तो हुआ है, हुआ है, और दूसरा व्यक्ति को याद करना पड़ता है, हाँ हाँ हुआ था, हुआ था, हुआ था। तो ये सारी चीज़ें कैसे, आप इतना कॉन्फिडेंस लेवल कैसे आता है? यानी ये चिन्हों पर डिपेंड करती है। आप रेखाओं को पकड़ते हो, जीवन रेखा को पकड़ते हो, आप माइंड लाइन को पकड़ते हो, आप हार्ट लाइन को पकड़ते हो, गलतियां करोगे। हर साल की एक्टिविटी, ये तो हमें समझ आ रही है कि ये जो फीमेल है ये लाइफ में बहुत झेलेंगी। ये देख रहे हो, ये हार्ट लाइन से रिलेटेड नीचे जो फॉर्मेशंस है ये झेलेंगी। लेकिन ये जो साइन जो बने हुए हैं, ये आप तो इसे तरक्की के साइन बोल रहे हो, लेकिन तरक्की के अलावा है क्या, क्या चीज़ झेलेंगी, ये तो समझ में आना चाहिए ना, ये तो समझ में आना चाहिए। तो वो समझते हैं, शुरुआती टाइम पीरियड को समझते हैं। देखो, हमें तो अब सबसे पहले 20 साल को पकड़ना होता है, मुद्दा समझ जाओ, 20 साल की रेखा। यहाँ पर ये जो समय है ये 20 नहीं है, ये है 20, ये, ये थोड़ा सा इस साइड पर वाला 20 है। यानी अगर मैं सीधा ले जाता हूं तो ये जो छोटा सा ट्रायंगल बना हुआ है ये 19 पर आ रहा है, ये 18 पर आ रहा है, यानी ये समय है। ये देखो, ये लाइन यहीं पर आएगी। मुझे क्या करना है, इसको पकड़ना है। कहाँ पकड़ना है, इसको पकड़ना है। तो ये पहले है ना, ये 19 साल है। देखो लॉजिक समझा रहा हूं, ये, ये 20, जहां ये टच होकर गिरती है वो 20वां साल होता है। यानी ये उंगली जहां पर ये खत्म हुई है, ये टच इस माइंड लाइन पर कर रही है, इस जगह यहां पर पैमाना आपका 20 साल, ये, ये भी नहीं, ये वाला पैमाना 20 साल का आएगा। यानी ये जो ट्रायंगल 19 साल पर काला ट्रायंगल बना है, ये अपना कुछ करना चाहती थी, पढ़ाई से रिलेटेड दिक्कत आएगी और ये कुछ कमाना चाहती होंगी।
अब ऐसा क्या है कि 19 साल से ही आदमी कमाना शुरू कर रहा है, उसकी सोच बन रही है, यानी पढ़ाई में कुछ ना कुछ दिक्कत आ रही है, आ रही है नहीं आ रही है? इससे पहले ये दिक्कत क्यों है, इसमें है क्या, ये ये इतनी परेशानी क्यों हो रही है? ये ट्रायंगल्स केवल इसके लिए बने हैं? नहीं, ये 18 पे ये जो सफ़ेद वाला जो ट्रायंगल बना है ना, इसे कहते हैं फ्रस्ट्रेशन। मैंने कहा यहाँ तो रिश्ता आया था आपके लिए, घर वाले शादी कराना आप नहीं करना चाहती थी, 19 में भी फोर्स कर रहे थे आपको शादी के लिए, आप कुछ आप सोच रही थी मैं कुछ कमा लूं। अब देखो ये लॉजिक यहाँ पर बैठ रहा है ना, क्योंकि आपको तो ये वाली रेखाएं पता ही नहीं थी किस लिए हैं। अब ये देखो ये क्या साइन है, ये जो घूम कर जब जाती है तो कंफ्यूजन पैदा करती है। 18 साल में स्टडी से रिलेटेड चीज़ों पर ये कंफ्यूज रहता है, आप समझ रहे हो? तो ऐसे अगर समझते रहोगे 18, 17, 16, 15, ये जो यहाँ पर ये देखो ये साइन बना, ये वाला जो साइन बना है यहाँ पर इनका जो मैंने कहा है कि कोई भाई जो है वो वो बाहर जाना चाह रहा होगा। अब मैं यहाँ से लेकर मैं चलता रहूँगा, मैं जब चलूँगा मैं इस जगह पर आ जाऊँगा। ये देखो ये क्या साइन बने हुए हैं, यानी यहाँ कुछ प्रॉपर्टी से रिलेटेड चीज़ें हैं ना। अब मैं यहाँ पर करूँगा कि 10 साल, मैंने यहीं से शुरू करा था इनका, 10 साल से शुरू करा था। क्यों? क्योंकि ये देखो ये एक एक लाइन, लाइन के ऊपर से एक डॉट, यानी यहाँ पर ही प्रॉब्लम थी। ये एक ट्रायंगल बना हुआ है और इसके बाद नीचे से रेखा को घुमा दिया गया है। तो मैंने कहा कि 10 साल के बाद आप 10 साल या 9 साल के बीच में आपके घर पर डिस्टरबेंस और आपके पिताजी ने यहाँ से कोई काम और ये चीज़ें शुरू हुई होंगी। ये है पहले कोई आपके चाचा ताऊ उनसे रिलेटेड कुछ चीज़ें यहाँ पर होंगी, अलग होने की सोच रहे होंगे, ठीक है। यानी 10 साल से वो अलग होने की सोचेंगे, हो जाएंगे। यहाँ पर 9 और 10 से ये प्रॉब्लम शुरू हो गई थी। तो आपको नहीं समझ थी कि इनके मतलब क्या है, ठीक है ना, इनके मतलब क्या है यहाँ पर समझ नहीं आ रही थी, लेकिन यहाँ पर थी। अब देखो शादी की, ये देखो 19 है ना, ये जो ट्रायंगल बीच में ऐसे करके बना दिया गया है, ये डिस्टर्बेंस डाल दी गई, आप शादी करके बैठ गए। अब इसमें क्या होता है, ये ट्रायंगल्स के बीच में से रेखा घुमा दी गई है, यहीं बच्चे आगे जाकर बच्चे और ये सारी चीजें होनी शुरू हो जाएंगी। अब मुद्दा ये आता है कि आप डिस्टर्ब्ड हो, इसका मतलब ये है कि यहाँ शादी तो हो गई, ये डॉटेड आ गए, ये रेखा ने कट लगाकर यहाँ पर का कुछ करना है, यहाँ पर ये जो ट्रायंगल बना रखे हैं ये कुछ बच्चों के अलावा आप क्या करोगे, यहाँ पर मुझे कुछ करना है अपना अपना अपनी ये लाइन कहती है जो पहले 19 में सोच रहे थे वही चीज़ें आप यहाँ पर सोचोगे। इसका मतलब ये है कितनी देखो परफेक्टली चीज़ें मैच होती हैं।
परफेक्टली। अब एक बात बताओ, इस समय पर हमने कहा कि यहाँ के बाद आप कुछ करना चाहते हो, एक लाइन आई, इस लाइन के बाद ये कि ये ट्रायंगल बना था, लेकिन ये ट्रायंगल के बाद ये रेखा ने ऐसे कर रखा है, यानी ये रेखा को घुमा रखा है। अब इनके मतलब क्या है, देखो इसका इसका ये मतलब होता है कि ये रेखा पर कट का निशान है ना, आप घर, आप एक पहले तो आप कोई ट्रेनिंग से रिलेटेड आप अपने मायके पहुंचोगे, मायके से वापस ससुराल नहीं आना चाहते, इसका मतलब ये है ये नहीं आना चाहते, ये कट के निशान डल रहे हैं ना इसके बाद, लेकिन ट्रायंगल ने शादी बचानी होती है, ये नहीं होगा तो शादी नहीं बचेगी। लेकिन यहां पर आप आना नहीं चाहते थे, घर वालों ने फोर्स किया, बेटा चल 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 चल, तुझे जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा। तो उस चक्कर में ना आप ना यहां पर ये चीजें हो रही थी, ठीक है। अब देखो आपको ये पता है ये साइन किस चीज के हैं, ये बताओ ये साइन किस चीज के। जब ऐसे कोई साइन बनता है कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड होता है। 24 साल पर मैंने लिखा है कि कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड, 23 साल पर यह वापस नहीं आना चाहती, 24 में कंस्ट्रक्शन इनके ससुराल पक्ष में रिलेटेड। अब मैं लड़ाई बोलूंगा, मैं लड़ाई बोलूंगा एक वर्ड। देखो ये 24 है, ये यहां आकर एक कट का निशान, ये क्या था, ये वाला साइन पकड़ो, बहुत बारीक साइन है लेकिन इसकी अहमियत है। देखो ये यहां कट लगाए, ये है ससुराल पक्ष, ये आइसलैंड आ गया और इसके बाद ये अलग हो गए, यानी इनमें से कोई व्यक्ति लड़ाई हुई है 25 साल पर और 25 से 26 में अलग हुए। ये चीज समझ आ गई। इस लाइन का मतलब है, इस लाइन का ऊपर ट्रायंगल बना है, 27 साल से आपने कोई काम शुरू करा है, मेजर नुकसान पर जाओगे। क्यों? क्योंकि इस रेखा के बाद ये कट का निशान लगा है, ये एक आपकी लाइफ में नुकसान उठाना पड़ेगा आपके पति को भी यहां पर। इसका मतलब ये है कि यहां से एक नया काम शुरू करा है साढ़े अट्ठाईस और उनतीस साल से। समझ में आई? अब इनके मतलब समझ लो, ये एक प्रॉपर्टी है, ये एक प्रॉपर्टी है, ये देखो ये प्रॉपर्टी है, यानी इस पर भी नुकसान उठाना है। ये गलत एनर्जी लेवल गलत हो गया ना, यहां पर ससुराल पक्ष प्रॉपर्टी, यहां पर आपने नुकसान उठाओगे कोई प्रॉपर्टी से रिलेटेड चीजों पर। यह समय है आपका 30 से 31 साल, लेकिन यही रेखा ने आगे बढ़ा रखा है, यानी आप कोई प्रॉपर्टी का काम करोगे, ठीक है, वो आपके पति कर रहे होंगे, उसमें आपको क्या होगा, ये देखो ये ट्रायंगल आए हुए हैं ना, ये ट्रायंगल्स के मतलब क्या है, यहां पर राहु के प्रभाव पे चल रहा है, ये फिर आपको एक नुकसान उठाना पड़ेगा 33 पर। ये काम कब तक करोगे? 35 तक करोगे। ये तो रहा आपका यहां पर ये चीजें। अब 35 से 36 साल के बीच में ये वाली जो प्रॉपर्टीज आ रही हैं, ये जो पैंतीस के बाद इसी रेखा ने इसको छू रखा है ना, ये देखो ये क्या है, इन्हीं को छू रखा है, ये प्रॉपर्टीज है। तो यानी मैंने कहा लोन लेना या पैंतीस से छत्तीस साल के बीच में, ठीक है। अब इसको पकड़ लो, ये है सैंतीस साल, ये सैंतीस साल है। अब देखो एक बात बताओ, ये सैंतीस पर कितना ज़बरदस्त इम्पैक्ट पड़ा है, यानी यहाँ आपके पापा से रिलेटेड मैंने लिखा है सैंतीस से अड़तीस साल के बीच में पापा नहीं रहेंगे, नहीं रहेंगे। अच्छा, अब ये जो काम है ना, ये प्रॉपर्टी वाला काम है, यानी ये प्रॉपर्टी वाला काम है। अब इसके बाद ये जो साइन आए हैं, ये देखो, ये जो साइन आए हैं यहाँ के बाद, ये क्या है, आपकी लाइफ में आपके हस्बैंड यहाँ पर एक कोई प्रॉपर्टी या कुछ लेंगे, आपने शॉप ली इस जगह पर, देखो अब ये इस पर काम शुरू कर सकता है कोई व्यक्ति, सही से बताओ, ऐसे समय पर कोई शॉप लो उस वक्त चलेगी? चल ही नहीं सकती है। आपने ले ली, नहीं चलेगी। उनतालीस से आपने कोई यहाँ पर प्रॉपर्टी ली, नहीं चलेगी। अब देखो मुद्दा समझो, ये क्या आ रहा था, एक आइसलैंड आया था, बीच में से एक रेखा को निकाल दिया गया था। अब यहीं पर आते हैं तो ये मंगल रेखा के बीच में से एक रेखा कटी है। इकतालीस साल पर मैंने कहा इनके इनके जेठ या उसकी वाइफ को कुछ हुआ है, डेथ हुई थी, डेथ हुई थी। तो यहाँ चीज़ें समझ आ जाती हैं कि ये क्या चल रहा है। हाथ देखो कितनी परफेक्शन आ रही है हाथ में, आ रही है नहीं आ रही है, वही सारी चीज़ें निकल रही है ना। तो इसको अगर समझोगे तब आपको ये, अब देखो, अब समझो, मैं और चीज़ें दिखाता हूँ दूर से आपको एक, अरे सर मैंने, आपने हमें एक चीज़ सिखा रखी है कि अगर कोई भी रेखा, ये देखो यहाँ पर ये जो साइन आते हैं, ये देखो इनके साइन के मतलब क्या है, ये एक डॉट लगाया था ना यहाँ, इसका मैंने कहा है कि किसी की सेवा करना, सेवा करना यानी ये समय जो होता है किसी की सेवा कब करता है, कोई बीमार पड़ता है। ये 42 था, ये 42 था। अब देखो ध्यान से समझना, ये 42 और नीचे की रेखा ऊपर आप क्या देख रहे हो कि पूरा का पूरा प्रेशर चल रहा है, यहाँ पर पूरा का पूरा प्रेशर चल रहा है। तो ये क्या है, हेल्थ प्रॉब्लम आएगी। तो 42 43 पर हेल्थ प्रॉब्लम बढ़ती रहेगी आपके हस्बैंड की, बढ़ती रहेगी। अब देखो दो रेखाएं आई, ये समझते रहो, दो रेखा आई। ये छुटकू सा साइन का क्या मतलब था, छुटकू सा साइन का क्या मतलब है, ये मैंने, मैं अटक गया था डॉक्यूमेंटेशन, कोई एफडी तोड़वाई है या कुछ हुआ है यहाँ पर। यहाँ मैं ये बात बोल रहा हूँ, इन्होंने कहा एफडी नहीं टूटी, यहाँ हाँ यहाँ मैंने गोल्ड बेचा था। देखो एफडी तोड़वाना, तोड़वाना यानी कब करता है, जब मुसीबत पड़े। तो यानी इन्होंने वो एफडी नहीं तोड़वाई, सोना बेचा, बात तो वही है।
बात तो वही है ना। देखो एनर्जी लेवल यहाँ खराब आया हुआ है ना इस जगह पर, तो वो कारण से खराब हो जाता है। ये मदद करेंगी, अपने बच्चों के भी करेंगी, ऐसा नहीं है, लेकिन अब नहीं करने दूंगा मैं, ठीक है, अब नहीं करने दूंगा। ये चीज समझ आ गई, क्यों नहीं करने दूंगा, इन्हें मैं फोन पे समझा चुका हूं, इन्हें फोन पर समझा चुका हूं, ठीक है। तो इन चीजों को पकड़ना जरूरी होता है, ठीक। अब ध्यान से देखना, इन दोनों स्क्वायर को पकड़ लेना। ये स्क्वायर जो आ रहे हैं ना, ये देखो जीवन रेखा के नीचे आ रहे हैं ना, ये कट लगाया और इसके बाद ये रेखा को घुमाकर इधर कर दिया गया, घुमाकर कर दिया गया है ना, बस इसका मतलब यहां पर ही सब कुछ गड़बड़ होगी। यहां दो एक्टिविटी मैंने मेंशन करी थी, समझते रहना। यहां मैंने लिखा उनचास साल पर यहां पर आपके घर पर आपके बच्चे से रिलेटेड और आपके हस्बैंड के काम से रिलेटेड कुछ ना कुछ होगा, क्योंकि देखो ये क्या है, ये खत, ये ये एनर्जी लेवल खराब हो गया ना, और ये रेखा खत्म करके, ये काम को खत्म करके कुछ कर रही है ना, यानी बच्चे से रिलेटेड काम पर और आपके पति के काम से रिलेटेड कुछ ना कुछ एक्टिविटी जो जो होगी आपके लिए गलत होगी। यहाँ यहाँ पर क्या हुआ कि आपके हस्बैंड ने एक शॉप पर अपने बच्चे को हटाकर खुद बैठे थे, समझ, ये इस एनर्जी लेवल के कारण था। ये नहीं होता तो ये एक्टिविटी भी नहीं होती, ये एक्टिविटी भी नहीं होती। समझ में आ रही है? अभी आप ना अब अपना काम भी करना चाहोगे, यानी कोई अपना कोई होता है ना, जैसे अपना कोई काम शुरू करना चाहता है, करके देखो भाई, ये देखो आप ऐसे समय पर काम शुरू कर सकते हो तो क्या ये काम चलेंगे? ऊपर देखो ये कोई काम चलेंगे? नहीं चल सकते, बावन पर नहीं चलेंगे। करके देखो आप, ऐसा करंट लगेगा जैसे करंट लगता है ना, काम शुरू करा और उसके बाद ही ठप हो चुका है। ये ये वो चीजें हैं। एनर्जी लेवल यहाँ पर खत्म कर दिया गया है बावन से तिरपन साल के बीच में, बावन से तिरपन साल के बीच में एनर्जी लेवल को ही खत्म कर दिया गया। हेल्थ प्रॉब्लम, ये देखो ये यहां पर हेल्थ प्रॉब्लम शुरू हो चुकी थी, तो यानी चौवन साल आपके लिए भी अच्छा नहीं, आपके पति के लिए भी नहीं अच्छा है। यहां पर मैंने मेंशन कर है, यानी चौवन साल पर गलत हुआ हुआ ना, तो यानी ये जो समय है चौवन पचपन के बीच में आपके हस्बैंड से रिलेटेड एक्टिविटीज़ गलत होंगी, यानी यहाँ पर ये कट के निशान आ गए तो बस बीमार होता है, उसके बाद फिर आदमी नहीं रहता है।
नहीं रहता। यहाँ पर कौन सी ऐसी रेखा निकली है नियरर एंड डियरर की डेथ? बताओ जरा, यहाँ तो निकली नहीं थी कोई नियरर एंड डियर की, कैसे हो गई डेथ, मुझे बताओ कैसे हो गई। इसी समय पर कुछ स्क्वायर भी बने हुए हैं। इन स्क्वायरों के मतलब ये है कि प्रॉपर्टी से रिलेटेड है एक्टिविटी, यानी इसी समय पर आपके घर पर यहां कोई एक्टिविटी बच्चा करेगा, इसका मतलब यह है वो लेगा, बच्चा लेगा। अब देखो नीचे से रेखा यहां से निकलकर एक कुछ साइन बनाए हुए हैं, ये क्या नहीं पता कि ये टू बी एच के होता है या थ्री बी एच के होता है फ्लैट, ये आपका नहीं है, ये आपके बच्चे का है। उसके नीचे से ये रेखा निकली है, लोन लेकर करा है, मुद्दा यही है, खत्म है। छप्पन से सत्तावन साल के बीच में ये ट्रायंगल्स बन के ये रेखाएं क्या करती हैं, यूं ट्रायंगल्स बना रखे हैं और उसके बाद एक प्रॉपर्टी के साइन आए हुए हैं। क्या है भैया, लड़की कहीं विदेश गई होगी, उसके बाद वहां पर उसने कोई परचेज करी होगी चीजें अट्ठा उनसठ से साठ साल के बीच में, हाँ जी वो लड़की ने करी थी। तो आप देखो आपके लाइफ में बच्चों की एक्टिविटी को कैसे पकड़ रहा हूं। ये साइन जो छोटे-छोटे ऐसे घूम जाते हैं, ऐसे घूम जाते हैं, उनके मतलब होते हैं। मुझसे बहुत लोगों ने कहा कि सर ये चिड़िया वाला जो साइन है ना हमें समझ नहीं आता। इसमें वीडियो बना बन चुका है, एक एक वीडियो बन चुका है, अभी और वीडियो बनाने हैं उस पर। वो 30 मिनट के वीडियो में मैंने अभी एक ही फैक्टर को आपको एक्सप्लेन करा था, उसमें बहुत फैक्टर्स हैं अभी तो मैं समझाऊंगा। मुझे पता है ये मुश्किल होता है, मुझे पता है ये एडवांस palmistry है, ये मुश्किल होगी। देखो क्या रीजन क्या होता है कि हमें हर एक्टिविटीज को पकड़ना है, ऊपर की इन, इन एक्टिविटीज को पकड़ना है, ये वाली एक्टिविटीज को पकड़ूंगा मैं, इसको पकड़ूंगा। ये जो एक्टिविटीज का मतलब है अब टेंशनें शुरू हैं। ये जब यहां से ये एक्टिविटीज बनती हैं तो टेंशनें शुरू हो जाती हैं। याद रख लेना, इनकी लाइफ में चौवन और पचपन पे ही ये सारे साइन बने थे, यहीं से एक्टिविटी शुरू है। और उसके बाद जब नीचे ट्रायंगल्स बनने शुरू होते हैं, ये प्रॉपर्टीज होती हैं, इनके मतलब क्या है कि ये प्रॉपर्टी है, ये किसकी प्रॉपर्टी है? आपकी तो है नहीं है, ये बच्चों की प्रॉपर्टी है, ये बच्चों की प्रॉपर्टी है। चाहे ऊपर पकड़ लो नीचे पकड़ लो, सब जगह पर वही साइन है, विदेश के साइन है, ट्रायंगल्स बने हैं, ठीक है। बच्चा जो है इकसठ से बासठ साल के बीच में चेंज करेगा, अपना घर चेंज करेगा, बासठ साल से उसको दिक्कत आएगी। अरे भैया ये देखो, ये साइन जो है ये बच्चे के साइन आए हुए थे, ये देखो ये साइन बच्चे के हैं, ये सब बच्चों से रिलेटेड रेखा चल रही है, ये सब, ये सब बच्चों की रेखा, रेखा चल रही है।
जब भी आप ऊपर की एनर्जी लेवल को पकड़ते हो, ये जब साइन आएगा, ये चौंसठ साल का समय है, चौंसठ पे आप को दिक्कत थी, पैंसठ पर रिकवरी करी आपने, छियासठ ये है, सतासठ पे आप टेंशन पे हो, यानी ये और ये, ये क्या है, घर चेंज करना चाह रही है। बताओ, मैं यहां से बता सकता हूं ये घर चेंज करना चाह रही है। कब से चेंज करना है, ये देखो ये साइन बना हुआ है, यहां पर चेंज करो, 69 पर करो, 69 पर। अब ये तो मैं शुरू से अब बताया 68 plus है। अब यहां पर ये क्या मतलब है, ये घर चेंज करना चाहती है, इनके बच्चा जो है कोई काम में तब्दीली लाना चाह रहा है, ठीक है। इनको अब सलाह क्या है कि कोई भी इनकी जो प्रॉपर्टी है ये अपने नाम पर रखे जब तक इनकी उम्र है, चाहे ये बच्चा बड़ा वाला या उससे छोटा। लड़की की तरफ से कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, लड़की। लेकिन एक जगह पर मैंने बच्चे को 79 पर कहा है दिक्कत है, मुझे बड़े लड़के की लग रही है, लेकिन मैं छोटे को भी वो कहूंगा, लड़की को भी कहूंगा, ठीक है। यहां पर ध्यान रखना, उन सबसे पहले ही कह दीजिएगा, ठीक है। अब आपको क्या देखना होता है, हमें क्या देखना है, इस वाली लाइन को पकड़ना है, हेल्थ प्रॉब्लम को, और आपकी एक्टिविटीज को पकड़ना है। ये एक्टिविटीज में क्या-क्या हो रहा है उसको पकड़ना है, ठीक है। क्योंकि ये जो चैनल चल रहे हैं ना, ये चैनल ऊपर तक जा रहे हैं। अब देखो ये वाली रेखा यात्रा रेखा है, यात्रा रेखा, यानी इनके लाइफ में कुछ ऐसी एक्टिविटी होंगी जो कि इनको विदेश पे भी ले जाने के लिए बैठी हैं, विदेश में भी ले जाने के लिए बैठी हैं। ये जब साइन है, ये बहुत आपकी लाइफ में डिस्टर्ब, डिस्टर्बेंस रहती है। लेकिन जब ये ट्रायंगल्स बन जाते हैं ना, ये क्या कहती है कि आपको अपनी जगह पर थोड़ी सी उपलब्धियां मिलती हैं। आपकी लाइफ में चाहे वो हस्बैंड हो, क्योंकि ये रिलेशन जो है ये टफ रिलेशंस कहलाता है, चाहे लड़का हो, ये दोनों एक ही कैटेगरी के हैं। इसकी लाइफ में जितनी दिक्कतें आएंगी ना, और इसकी दोबारा शादी अगर कराओगे तो भी नहीं होगी, और ये अकेला ही रहेगा। आपने कहा कि भाइयों के साथ, बच्चों के भाई, बेटों के साथ मिलकर रहना और ये और, तो ये लड़का अपने भाइयों के साथ या बहन के साथ नहीं, कट कर रहेगा, कट कर रहेगा। इसे दिक्कतें ज़्यादा हैं कंपेयर दूसरे लड़के से, ठीक है। तो ये रेखाएं विदेश से रिलेटेड होती हैं, ये इन्वेस्टमेंट्स की होती हैं, क्योंकि आपने आगे जाकर अपनी कोई चीज को किसी के नाम पर करना होता है, तो ये साइन तब बनते हैं। ये आगे तक बन रहे हैं ना, आगे तक बन रहे हैं, लास्ट में करोगे जरूर, लेकिन मैं बचा रहा हूं आपको, बस मुद्दा है मैं बचा रहा हूं।
ठीक है, वो बचाना। ये केतु होता है। केतु की जो फॉर्मेशंस बनती है ये कह रही है कि मैं बच्चों के लिए करना तो बहुत कुछ चाहती हूँ, बट मैं अपनी तरफ से मैं जितना करती हूँ वो कम मिलता है, ठीक है ना, ये वो वो साइन है। लेकिन फिर भी जहां जहां पर मैं आपको गलत साइन कहूंगा, ये देखो ये गलत साइन है, ये गलत साइन है, ये गलत साइन है, टोटली गलत साइनों में से एक है ये और ये साइन। यानी ये साइन आपका समय है आपका 76 77। अच्छा, ये जो साइन है, ये ये वाला जो साइन है, अगर आपने अपनी घुटनों से रिलेटेड, समझते रहना, घुटनों से रिलेटेड यहाँ ध्यान नहीं रखा, सड़क पे जा रहे हो, ऊपर नीचे चढ़ रहे हो, आपका एक क्वेश्चन होना चाहिए था कि मैं बेड पर से रिलेटेड, ठीक है, अगर ये बेड से रिलेटेड पड़ जाओगे अगर ध्यान नहीं रखोगे तो। फिर मैंने यहां पर मैं श्योर नहीं हूं कि आपकी लाइफ आगे होगी या नहीं होगी, इस जगह मैं श्योर नहीं हूं, यानी यहां मेजर दिक्कतें आएंगी आपकी लाइफ में, मेजर दिक्कतें आएंगी। समझ में आ रही है? और ये जो समय बोला, ये बच्चे से रिलेटेड जो बोला था, ये बच्चे का साइन है, ये 77 था ये वाला, और ये 79 है। ये गलत है साइन, याद रख लीजिएगा, ये साइन गलत है, क्योंकि उसके बाद ये जो साइन बन गया ना ये वाला, ये होता है कि मदद करना। अब क्या है कि यहां अगर बच्चे को कुछ होता है तो आप अपना घर जो है यहां पर दे रहे हो, यहां पर भी मत दो। अगर मैं यहां पर क्यों नहीं कह रहा कि यहां पर भी मत दो, क्योंकि मुझे आपकी लाइफ जो है ना इस जगह पर, ये है आपका समय। फिर चौरासी पचासी समय जो है ये आपका लास्ट होगा, इन केस अगर आपने यहां अपनी सेहत को नहीं बचाया। कारण ये है, कारण ये, और इसके पीछे ट्रायंगल बना हुआ है ना, ये है प्रॉपर्टी। अब समझ लो ये क्या है। अगर बच्चे को दिक्कत आएगी ना, ये प्रॉपर्टी कहेगा कि चाहे बड़ा वाला या छोटा वाला, माँ ऐसा करते हैं इस प्रॉपर्टी को बेच देते हैं और हम ना एक बड़ी प्रॉपर्टी लेते हैं, और आपने ओके कर दिया, ठीक है बेटा ऐसा कर ले ले, इतने में मेरे नाम पर करियो। और इस केस उसे बाद में उसने पहले ओके कर दिया, बाद में कहा मम्मी ये तो थोड़ी सी महंगी पड़ रही है, एक करोड़ समथिंग की पड़ रही है और हमारी बेच कर जो है अस्सी है, तो मैं थोड़ा सा लोन ले लेता हूँ। तो नाम किसके होगी, वो लड़के के नाम पर होगी। और फिर गड़बड़ शुरू हो जाएगी आपकी लाइफ में, और फिर यहां पर ये गड़बड़। तो आपने कहना है कि बेटा कुछ नहीं होता, इस प्रॉपर्टी को तू रहने दे, थोड़ी छोटी ले ले और उसके बाद आगे। तो यहां पर अपनी सेहत का भी ध्यान रखना है, पहली बात। यानी ये बड़ा लड़के से रिलेटेड भी प्रॉब्लम है, छोटे से भी है, चाहे वो घर से रिलेटेड है।
यानी यहाँ लास्ट दम तक आपके नाम पर होना चाहिए। और अगर करना भी हो तो 80 के बाद या 80 पर ही करिएगा, क्योंकि मैंने लिखा है कि ये जो 76 77 है ये मेजर है, ये निकालना है, अदरवाइज इसके आगे मैं मेरे को डाउट लग रहा है कि यहां पर अगर अपनी सेहत को नहीं संभाला, यानी यहां परेशानियां आएंगी आपकी लाइफ में, एक बहत्तर पर आएगी। पैसों से रिलेटेड एक्चुअल में लड़के या बच्चे को दिक्कत है, लड़के या बच्चे को दिक्कत है, जिसके कारण ये साइन बने हुए हैं। ये जो साइन बने हुए हैं ना, ये देखो, ये, ये जो ये ये वाले साइन जो बने हैं, ये राहु के प्रभाव पर बनते हैं। तो मैंने बहत्तर पर राहु बोल रखा है, घर के अंदर बोल रखा है, समझ में आ रही है। चौहत्तर पर वो फिर थोड़ी सी दिक्कत, छिहत्तर सतहत्तर आपको दिक्कत, जिसके कारण फिर उनासी में आपके बच्चे को दिक्कत, और फिर मैंने लिखा है अस्सी के बाद फिर आप बच्चों के पास आना जाना, किसी बच्चे के पास रहकर, और यहीं पर आपकी जो चीज़ें जो है ना विदेश से रिलेटेड भी यहाँ पर इंडिकेट है। तो आपने अभी अपने घर पर ही रहो, दूसरी जगह पर जाने की ज़रूरत नहीं है। यहीं पर आपको जो जितना आपको लोग जानते हैं, पहचानते हैं, ये सारी चीज़ें हो रही हैं, दूसरी जगह पर जाकर आप अपना टाइम वेस्ट करोगे, ठीक है। मैंने कब से देखा आपका, देखो नौ और दस साल यहाँ पर मैंने लिख दिया ना, ये होता है चाचा ताऊ या दादा का साइन होता है, इसके बाद एक डॉट है, ये तरक्की का साइन है, यहाँ से अलग हो गए, ठीक है। तेरह में फिर थोड़ी सी दिक्कत आई थी, ठीक है। इसके बाद ये यहाँ पर चेंजिंग की रेखा है, ठीक है, यहाँ कोई स्कूल या कोई चीज़ चेंज हुआ होगा। ये आपके भाई से रिलेटेड रेखा है। यहाँ पर अठारह में आप कंफ्यूज थे, यहाँ पर कोई आपका रिश्ते की बात चल रही थी, आप नहीं शादी कराना चाहते, यहाँ अपने काम से रिलेटेड सोच रहे थे, यहाँ शादी हो गई और यहाँ पर अपना फिर सोचा कि कोई काम करना है इक्कीस, यहाँ पर आपको मैरिड लाइफ में बड़ा सेटबैक मिले होंगे इन समय पर। लेकिन क्या होता है, बच्चे भी हो जाते हैं, ट्रायंगल्स बने हुए हैं, ये वो है। आपका ये कहा था ट्रेनिंग से रिलेटेड, और ये घर पहुँच गए होंगे, आना जाना, लेकिन आप नहीं आना चाहते थे, ये क्रॉस लगा रखा है, घर से आपको आपको भेज दिया गया होगा, ये इसका मतलब ये है, ये कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड है। मैंने कहा लड़ाई झगड़े, ये लड़ाई झगड़े हुए और ये देखो अलग हो गया, कोई ससुराल पक्ष से रिलेटेड चीज़ों पर अलग हो गया। सत्ताईस पे आपके हस्बैंड ने काम शुरू करा होगा, अट्ठाईस में आकर लॉसेस हो गए होंगे, फिर आपने ये ट्रैवलिंग की रेखा है, साढ़े अट्ठाईस उनतीस से एक नया काम शुरू करा है, काम को बढ़ाना चाह रहे थे, एक प्रॉपर्टी ली होगी, नुकसान उठाना पड़ेगा, उसमें ससुराल पक्ष से रिलेटेड भी इन्वॉल्वमेंट को मैंने कह दिया था। फिर आपने फिर वही प्रॉपर्टी वाले काम को कुछ करा होगा, उसमें फिर दिक्कत आई है। तैंतीस में फिर आपने काम में वही प्रॉपर्टी वाले काम है वो पैंतीस साल तक चले हैं। इसके बाद जो है मैंने लिखा है पैंतीस से छत्तीस में एक प्रॉपर्टी होगी, लोन से रिलेटेड एक्टिविटी होगी यहाँ पर। इसके बाद मैंने यहाँ पर लिखा है ये वाले साल पर सैंतीस साल पर मैंने कल लिखा है आपके पिताजी से रिलेटेड, क्योंकि ये साइन सैंतीस से अड़तीस साल के बीच में बना था, यहीं पर गड़बड़े शुरू हो गई। कोई यहाँ पर नियर एंड डियर की डेथ नहीं है, यहाँ प्रॉपर्टी से रिलेटेड है काम है। यहाँ के बाद एक आपने दुकान और कोई प्रॉपर्टी से रिलेटेड आइसलैंड है, ये काम नहीं चलेगा, ठीक है। इसके बाद मैंने लिखा है कि यहाँ पर ये वाले समय पर मैंने बोला था ना जेठ या आपकी उसकी मिसेस को कुछ होगा, आपको याद नहीं था, आपने बाद में कहा हाँ उसकी डेथ हुई थी यहाँ पर, ठीक है। ये 43 साल पर 42 में आपके पति की धीरे धीरे ये क्या होता है, सेवा करना। मैंने कहा उनकी तबीयत थी कम खराब और 43 में बढ़ गई, ये रही यहाँ पर, ये है नहीं है। अब इसके बाद जो है ये वाला साइन था, मैंने कहा एफडी और डॉक्यूमेंटेशन, एफडी तोड़वाई होगी या कोई डॉक्यूमेंटेशन करा होगा यहाँ पर, क्यों? क्योंकि ये वाले साइन आपने क्या करा, एफडी ना करवा के सोना बेच दिया, तो बात तो वही है, यहाँ पर गोल्ड बेच दिया, मतलब वही है यहाँ पर, ठीक है। अब इसके बाद जो है मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया कि इसके बाद ये जो समय है उनचास और पचास में काम से रिलेटेड है, इन सब के साइनों के मतलब ये होते हैं। मैंने लिखा हस्बैंड और बच्चा यहाँ पर जरूर आएगा इस जगह पर, तो हस्बैंड ने बच्चे को निकालकर अपनी दुकान से अलग कर दिया, ठीक है। अब आपकी लाइफ में, अब लाइफ में एक साइन और आया था बच्चे का, वो जरा मैं सत्ताईस, ये जो साल था, ये जो साल, ये वाले जो साल आएंगे ना, इनमें एक सेकंड ठहरो, यहाँ पर था वो उस समय, यहाँ पर था, एक सेकंड, ये ये था आपका काम। आप इक्यावन से कोई काम शुरू करना चाह रहे थे, बावन में आपने वो काम शुरू करा होगा, ये चलेगा ही नहीं, ये चलेगा ही नहीं। ये तिरपन पर, चौवन पर आकर चौवन से पचपन पे हस्बैंड प्लस ये एक प्रॉपर्टी का निशान है, यानी बच्चे ने यहाँ हस्बैंड को कुछ हुआ है और बच्चे ने एक प्रॉपर्टी ली है। यहाँ पर मैं ये कह रहा था आपके किसी बच्चे ने एक प्रॉपर्टी ली है, आपको याद नहीं आ रहा था, मैंने कहा लड़की याद करो और उसने लोन लिया होगा, आपने कहा हाँ लड़की ने यहाँ पर एक प्रॉपर्टी ली थी। मैंने आपसे कहा कि ये टू बी एच के नहीं होना चाहिए, ये बड़ा, ये टू बी एच के से बड़ा होगा। आपने कहा कि चौदह सौ स्क्वायर फीट है, याद रख लो दिल्ली एनसीआर में या कहीं पर भी चौदह सौ स्क्वायर फीट थ्री बी एच के होता है, ग्यारह सौ स्क्वायर फीट तक टू बी एच के होता है, कहीं पर भी देख लो दिल्ली एनसीआर में या कहीं पर भी। ये पुराने घर होते हैं ना, उनमें मैंने कहा कमरे बड़े बड़े हैं, हाँ बहुत बड़े बड़े कमरे, ये टू बी एच के हो ही नहीं सकते थे। ये एक्चुअल में वो चौदह सौ स्क्वायर फीट का क्या कर दिया, कोई होता ही नहीं है आजकल के ज़माने में, थ्री बी एच के होता है चौदह सौ स्क्वायर फीट, चौदह सौ, साढ़े चौदह सौ, पंद्रह सौ स्क्वायर फीट में। ये देखो कितनी ज़बरदस्त palmistry है। मैंने कहा रूम बहुत बड़े बड़े हैं, लोन लिया था, जी हाँ लिया था। तो इसको आप पकड़ोगे, ये देखो विदेश, मैंने कहा लड़की विदेश गई थी, विदेश में एक प्रॉपर्टी ली थी, ये देखो ये ली ना, यहां पर ये काम चेंज करा है बच्चे ने, ये काम चेंज किया, यहीं से ये बच्चा जो होगा ना आपके पास आएगा। ये देखो इसके काम में दिक्कतें आएंगी, ये एक नया काम शुरू करेगा। चौंसठ में आप देखो, ये देखो दिक्कत आई ना, अब मैंने यहाँ पर भी देखो चौंसठ पर दिक्कत का है ना, फिर मैं कहूँगा सिक्सटी सेवन पर, ये देखो सिक्सटी सेवन पर, ये देखो सिक्सटी सेवन से आप घर चेंज करना चाह रही हैं, कर कब करेंगी आप? अब आप देखो सिक्सटी सेवन पर आप टेंशन में हो नहीं हो, अब यहाँ पर घर चेंज कर लेना, इसका मतलब है कि आप अपने नाम पर ही करना, किसी बच्चे के नाम पर मत करना। ये है सत्तर पर राहु, इकहत्तर पर राहु आ रहा हुआ है, यानी यहाँ पर बच्चे को दिक्कत आएगी।
इसके बाद जो है ये साइन है, ये बहत्तर वाला साइन है, यहाँ के बाद एक घर का साइन बना हुआ है ना, यहाँ पर चोट लगने की संभावनाएं हैं, ये आपके घुटनों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है। अगर आपने यहाँ पर राहु आ चुका है बहत्तर पे, तो मैंने कहा यहाँ ध्यान रखना, अदरवाइज क्या होगा, आपके बच्चे आपको एल्योर करेंगे और कहेंगे कि माँ ये वाले मकान को बेचकर हम बड़ा कर लेते हैं, आपने अगर यहाँ बात मान ली तो गड़बड़ हो जाएगी, तो बेटर है कि यहाँ पर मत मानो। क्यों उसके बाद जो है मैंने आपका जो है समय इसमें लिखा नहीं आ रहा क्योंकि ग्राफ में फ़ोटो नहीं आई थी, वैसे बता देता हूँ छिहत्तर सौ सतहत्तर जो मैंने साइन बताए थे वो हेल्थ प्रॉब्लम से रिलेटेड है, उनास उनासी में आपके बच्चे से रिलेटेड है, वैसे बड़ा लड़का है लेकिन छोटा और लड़की को पहले ही आगाह कर दीजिएगा। उसके बाद आप हेल्प करोगे अस्सी में, यानी अब आप मकान से रिलेटेड सोच रहे हो। रीज़न क्या था, बहत्तर पर आप आपने अगर अपना ध्यान नहीं रखा तो बेड पर बैठ सकती हैं, इसलिए मैंने कहा बहत्तर पर सड़क पर निकलो तो ध्यान से निकलना, अगर ऊपर सीढ़ी चढ़ रहे हो तो, अगर बाथरूम में जा रहे हो तो चप्पल चेंज कर लीजिएगा, गिर ना जाओ, इन चीज़ों का ध्यान रखना है, ठीक है। और बाकी फिर उसके बाद जो है आपके बच्चे जो हैं, मैंने लिखा है कि बच्चों के पास आना जाना, फिर चौरासी से पचासी साल आपका लास्ट। वैसे मैंने आपका लास्ट समय दो दे रखे हैं, एक सेवेंटी सिक्स सेवेंटी सेवन, यहाँ ज़्यादा प्रॉब्लम है, एक बच्चे की है सेवेंटी नाइन और एक है एटी फोर एटी फाइव, ये फिर लास्ट टाइम पीरियड होगा। लेकिन इन समय पर आपने आपको एक्चुअल में कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन प्रॉपर्टी लास्ट दम तक और बच्ची या दूसरा लड़का वो थोड़ा सा आपके लिए ध्यान रखेगा। लेकिन बच्ची मैंने लिखा है चाहे आपको विदेश भी घुमा दे या दूसरी जगह भी ले जाए, लेकिन जाएंगे, जाने के चांसेस मुझे दिख रहे हैं, लेकिन आपने घर नहीं चेंज करना अभी, यानी अभी कर लो उसके बाद नहीं चेंज करना है, ठीक है, उसके बाद नहीं चेंज करना, ठीक है। तो अभी मैं आपको कुछ ना उपाय बता रहा हूं, वो उपाय आप करते रहिएगा। देखो एक्चुअल में 69 एज हो रही है, उपाय इतनी आसानी से तो नहीं हो पाएंगे। देखो उम्र, एक एक आदमी स्कूल में गया ही नहीं बचपन से, और वो 69 में उसे कहो कि पढ़ाई कर ले, उसे थोड़ा सा लगेगा कि ना पढ़ाई करते वक्त छोटे छोटे बच्चों के साथ बैठना या कुछ करना, वो जल्दी सीखेंगे, उनको जल्दी असर होगा पढ़ाई का, आपको बाद में होगा। तो अब उपाय भी आपको देरी से होंगे, उसका असर देरी से होगा, लेकिन आपको ये तो पता लग रहा है किस किस जगह पर क्या क्या बीमारियां ये सारी चीज़ें हैं, तो आपने उसको ध्यान रखते हुए उपायों पर ज़्यादा ट्रस्ट करना है, ठीक है। तो मैं उपाय एक सूर्य का दे रहा हूं, एक गुरु का उपाय दे रहा हूं, एक शुक्र का उपाय दे रहा हूं। इन तीनों उपाय को आपने जितने मैक्सिमम पॉइंट मैं दूंगा उसे कवर करते हुए आप आगे बढ़ना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।